जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, चाहे आप कितनी भी पूजा पाठ कर लो या मंत्र जाप कर लो, जब तक ये नहीं करोगे तब तक कोई भी देवी देवता नहीं आता आप लोगों के पास। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी देवी देवता के भक्त हैं, चाहे अपने घर के देवी देवता के हों, चाहे माता काली के हों, चाहे दुर्गा के हो, चाहे भोलेनाथ के हो, किसी के भी अगर आप भक्त हैं, अपने घर में पूजा पाठ करते हैं, तो जब तक आप ये एक काम नहीं करेंगे तब तक आपके पास कोई भी देवी देवता नहीं आता है। चाहे आप कितनी भी पूजा पाठ करो या मंत्र जाप करो या साधना करो या सिद्धि करो, कुछ भी कर लो, जब तक आप ये काम नहीं करोगे तब तक आपके पास कोई भी देवी देवता कदम नहीं रखता और आते आते आपके घर से ही देवी देवता लौट जाते हैं, जो कि आपके कार्य देखकर। जब आपने यही कार्य नहीं करा तो फिर आपके पास कोई भी देवी देवता नहीं भटकता है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाली हूँ, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी काली माता के भक्त हैं या अन्य देवी देवता के भक्त हैं, उन सभी भक्तों के लिए ये बहुत ही खास जानकारी है और बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। जब तक आप इन कार्यों को नहीं करेंगे जो कार्य मैं बताने वाली हूँ, तब तक आपके पास माता काली तो क्या कोई भी देवी देवता भगवान नहीं भटकता और आते आते आपके घर में से ही, मतलब जैसे आपकी चौखट पर कदम रखते हैं वहीं से ही वापस लौट जाते हैं, क्योंकि आप जब तक ये काम नहीं करते जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। तो भक्तों, मैं आपको पूरी जानकारी के साथ बता रही हूँ, आप वीडियो को एंड तक देखना तभी आपकी समझ में आएगा, वरना आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला। तो देखिए, आप अपने घर में जो भी देवी देवता या माँ काली की पूजा पाठ कर रहे हैं तो आप सब कुछ ठीक कर रहे हैं, लेकिन एक कार्य ये होता है कि जब तक आप अपने घर के देवी देवता पितृ को नहीं पूजते तब तक आपके पास कोई भी देवी देवता नहीं भटकता है। अब चाहे आप अपने घर के देवी देवता को मत पूजो, लेकिन अपने पितरों को ज़रूर पूजो। पितृ, जिसके घर में पितृ दोष होता है उसका कभी भी भला नहीं हो पाता, चाहे वो किसी भी देवी को पूज ले, चाहे किसी भी देवता को पूज ले, ठीक है। जब तक वो अपने घर के पितरों को भोजन नहीं कराएगा तब तक उससे कोई भी देवी देवता प्रसन्न नहीं होते हैं, ना उसके घर में कदम रखते हैं। तो अपने घर के देवी देवता को आपको किस तरीके से पूजना चाहिए ये मैं आपको बता रही हूँ, आप ध्यान से सुनें।
जैसे कि पूर्णिमा होती है, ठीक है, उस दिन या अमावस वाले दिन, इन दो दिन आपको अपने पितरों को भोजन कराना चाहिए लौंग बतासे का और खीर का, ठीक है। जब आप अपने घर के पितरों को नहीं पूजोगे तो तब तक आपसे कोई भी देवी देवता प्रसन्न नहीं होता। चाहे आप कितनी भी नाक रगड़ लो अपने देवी देवता के आगे, चाहे कितने भी पैर फैला लो, कुछ भी कर लो, जब तक वो नहीं आएंगे तब तक आप अपने घर के देवी देवता को नहीं पूजते, अपने पितरों को। तो अपने पितरों को पूजने के लिए आपको पूर्णिमा वाले दिन और अमावस वाले दिन उनको खीर का भोग लगाना चाहिए कपूर के ऊपर, और लौंग बतासे का भोग लगाना चाहिए। और आपके घर के जो बड़े बुजुर्ग पितृ होते हैं वही सबसे पहले देवताओं के रूप में माने जाते हैं और उन्हीं का पूजन सबसे पहले आपको करना चाहिए, तब जाके आपको अन्य देवी देवता का पूजन करना चाहिए। अब जैसे मान लो आप अपने घर में माता काली की पूजा करते हो, ठीक है, पूजा तो कर रहे हो आप। अब मान लो आप लौंग बतासे का भोग माता को चढ़ा रहे हो, जो भी भोग मतलब आप चढ़ा रहे हो अपने श्रद्धा से, तो वही भोग आप माता काली के साथ साथ अपने घर के पितरों को भी दें। आपको अपने घर के पितरों के नाम तो पता ही होगा, अगर नाम नहीं भी पता है तो अपने घर के पितृ सभी का नाम लेके एक हाथ सब साथ और ये भोग स्वीकार कीजिए। पितृदेव माँ काली मेरा ये भोग मेरे पितृदेव तक ज़रूर पहुँचा देना। आप बस माता काली को बोल दो, माँ काली का काम है आपके पितरों तक आपका भोग पहुँचाना, ठीक है। और ये भी मैं आपको बता देती हूँ, जब तक आप अपने पितरों को नहीं भोग देते हैं तब तक आपसे माता काली भी खुश नहीं होती है, प्रसन्न ही नहीं होती। चाहे आप कितनी भी पूजा पाठ कर लो, चाहे आप माता काली के कितने भी बड़े से बड़े मंत्रों के जाप कर लो, लेकिन जब तक खुश नहीं होंगे जब तक आप अपने पितरों को नहीं पूजेंगे। तो पूजना आपको पूर्णिमा वाले दिन है, अमावस वाले दिन है, मतलब खीर चढ़ानी है उस दिन, ठीक है। और अन्य आप जिस दिन माता काली की पूजा पाठ अपने घर में करते हैं या अन्य देवी देवता की, तो उनको जो भी आप भोग लगाते हैं माता काली को, तो वही भोग आप अपने पितरों के नाम का भी थोड़ा सा साइड में चढ़ा दें माता काली के साथ ही, जब ही आपसे देवी देवता प्रसन्न होंगे। ये एक काम जो मैंने आपको बताया है, ये काम आपको हमेशा करना चाहिए। जब जब आप माँ काली को या अन्य देवी देवता को भोग लगा रहे हैं, जब जब आप अपने देवी देवताओं को लगाएंगे तब तब आप अपने पितरों को भी साथ के साथ लगाते रहेंगे, अपने घर के बड़े बुजुर्गों को, ठीक है। जब तक आप ये एक काम नहीं करते तब तक आप कुछ भी कर लेना, कुछ भी कर लेना, जब तक आपको कोई भी शक्ति नहीं प्राप्त होती, कोई भी देवी देवता आपसे खुश नहीं होता, चाहे वो आपके घर का देवी देवता हो या बाहर का देवी देवता हो या माँ काली हो, कोई भी हो, जब तक खुश नहीं होंगे तब तक आप ये एक काम नहीं करेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को अच्छे तरीके से समझा दिया है। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।